अलवेश ठाकूर, उनकी अवकात नहीं है, जो हम बिहारियों के कुछ बोल सकें, और मैं गुजरात में सो करने जाने वाला हूँ, और उनकी अवकात होना तो मुझे मना कर दे और मुझे बोल के दिखाए। कि उनकी गलती है, कि एक की सजा उन्होंने सारे बिहार के सारे लोगों को दी, तो मैंने उनको वो भी कहाँ कि आप प्लीस ने ये, मैं बताना चाहता हूँ, एक दखिए, हम एक हिंदुस्तान के हैं, उसमें गुजरात भी आता है, हम एक इंसान है, और कोई भी आदमी हो, कुछ चनल लोग, जिनके उज़े से कचड़ा हुआ है, और सच में अलवेश ठाकुर, सच में उसकी बाप की गुजरात नहीं है, और ना ही बिहार मेरे बाप की है, ना यूपी मेरे बाप की है, मैं हिंदुस्तानी हूँ, और हिंदुस्तान मेरे बाप की है, और हम सब की है गुजरात हम सब की है बिहार हम सब की है और हमें अपने विकास के लिए सोचना चाहिए किसी पर्टिकलर एक इंसान के लिए नहीं कि हाँ बिहारी उने गंदा कर दिया बिहारी आज काम करना छोड़ देना तो ये रोड पर आ जाएंगे चाहिए इतने भी बिजनिस में बिकुस मैं भी जानती हूँ मैं गुजराते फिल्म्स करती थी तो वहाँ पर जितनी फैक्टरी जमील से हीरा की जो भी है बिहार के लोग हैं तो मैंने भी उनको कहां अभी रिक्वेस्ट की है तो अभी मैं और इसनी जादा तो गुजरात के सारे लोग बूरे थोड़ी हैं ये भी आज बिहार के हर उस मिटी की आवाज गाती हैं तो ये तो गुजराती है ये नहीं ये तो बिहार की बेटी हो गई है ये बिहार के बहु हो गई है बिहार की जान हो गई है तो कहीं न कहीं हमारे काने का मतलब के हर गु मेरा मानना है की देखिए हमें अगर मेहनत करना आता है तो हमें लड़ना भी आता है। कि अवरते निकल के काम करना पड़ेगा और फ्यक्टली सम्हालनी पड़ेगी तो साइद आप मालिक नहीं रह जाएंगे तो प्लीज अगर मालिक बनके रहना है तो हमारी बिहारियों का आधर सम्मान करिए थैंकि